नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel JS topic study में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि संख्याओं को किस तरीके से काटा जाता है। जैसे कि आपको मान लीजिए इस तरीके का नंबर आपको दे दिया जाता है और डायरेक्टली हमें इस तरीके से कुछ इसको काटना पड़ता है और डायरेक्ट यहाँ पर हमारा आंसर आ जाता है। तो दोस्तों इसको काटने की क्या कंडीशन है, किस तरीके से हम इसको काटते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से हम सीखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी जरूर देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आ पाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने दो संख्याएं ले रखी हैं, इनको हमें काटना है। तो दोस्तों सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि इनको काटने की कंडीशन क्या है। तो दोस्तों देखिए मैं आपको बता दूं कि कैसे काटते हैं। तो यहाँ पर काटने की शर्त ये है कि जैसे कि नीचे मान लीजिए यहाँ पर कितना है, तीन है, तो हमें ऐसी संख्या से ही भाग देना है इन दोनों में जो दोनों में डिवाइड हो जाए। जैसे कि मान लीजिए इसको यदि आप इसको तीन से डिवाइड कर रहे हैं तो इस संख्या को भी तीन से ही डिवाइड होना चाहिए, तभी आप काट सकते हैं, अन्यथा आपका सवाल गलत हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये हमारी शर्त है। जैसे कि मान लीजिए ये हमारा तीन से कट जाएगा, देखिए तीन एकम तीन। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर इक्कीस तीन के पहाड़े में कितने नंबर पे आता है। चलिए तीन का पहाड़ा पढ़ते हैं, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तरका नौ, तीन चौके बारह, तीन पाँच पंद्रह, तीन छः अठारह, तीन सात इक्कीस। सात बार में इक्कीस आ रहा है तो हमारा आंसर यहाँ पर क्या आ जाएगा, सात बटे एक। तो एक का कोई मतलब नहीं है क्योंकि ऊपर सात आ रहा है नीचे एक, तो एक का कोई मतलब नहीं है, डायरेक्टली हमारा आंसर आ जाएगा सात। ठीक है, तो ये मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको यहाँ पर समझाया। अब इसको देखते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर नीचे वाली संख्या पाँच से डिवाइड हो जाएगी क्योंकि पाँच है और ऊपर वाली संख्या भी पाँच से डिवाइड होगी। तो दोस्तों इसका अगर आपको पता नहीं चल पाता है कि ये संख्या काय से कटेगी और ये काय से कटेगी, तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है जिसमें आपको पता चल जाएगा कि ये संख्या इस नंबर से कटने वाली है। तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए हमें इसको काटना है, तो नीचे वाला नंबर जिससे डिवाइड हो रहा है उसी नंबर से हम ऊपर वाले नंबर को भी डिवाइड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर पाँच से करते हैं, पाँच एकम पाँच, ठीक है। अब पाँच का पहाड़ा इतनी बार पढ़िए कि इकतालीस से ज़्यादा ना हो। तो चलिए पढ़ते हैं, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पचम पच्चीस, पाँच छक्का तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच अट्ठे चालीस। आठ बार में चालीस आ रहा है तो हम यहाँ पर लिख देंगे पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है। अब इकतालीस है तो एक तो हमारा ये बच गया और ये पाँच, ठीक है, एक हमारा बच गया और ये पाँच। अब पाँच का पहाड़ा इतनी बार पढ़ें कि पंद्रह से ज़्यादा ना हो। तो चलिए पढ़ते हैं, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, तीन बार में तो यहाँ पर आ गया हमारा तेरासी। तो आंसर क्या आया हमारा, तेरासी बटा एक, ठीक है। तो एक का कोई मतलब नहीं है और आंसर हमारा यहाँ पर आ जाएगा तिरासी। तो दोस्तों देखिए ये तो बहुत ही सिंपल थे, छोटे से क्वेश्चन थे। अब हम थोड़ा बड़ा नंबर काटते हैं जिसमें आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए बड़े नंबर को हम यहाँ पर काटते हैं।
तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर थोड़े से बड़े नंबर लिए हैं, इनको भी हम काटना सीखेंगे दोस्तों, इसलिए मैं सिंपल एग्जांपल ले रहा हूँ ताकि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो अब देखिए हमें सबसे पहले ये चेक करना पड़ेगा कि ये संख्या काय से कट रही है और ये वाली काय से कट रही है, क्योंकि हमें सेम नंबर चाहिए। मान लीजिए इसको यदि आप दो से काट रहे हैं तो ऊपर वाला भी दो से katna चाहिए, नहीं तो आपका सवाल गलत हो जाएगा। तो हमें ऐसी संख्या पता करना होती है। तो देखिए यहाँ पर दो से कोई संख्या अगर दो से कटती है तो उसका इकाई का अंक दो से दो का गुणांक होगा। तो यहाँ पर देखिए चार है, चार में दो से भाग चला जाता है, इसका मतलब ये संख्या दो से कट जाएगी, छः भी दो से कट जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम इसको दो से काटते हैं। तो देखिए दो के पहाड़े में सोलह कितने नंबर पे आता है, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो पंजे दस, दो छः बारह, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, आठ बार में सोलह आता है। तो यहाँ पर आ गया दो अट्ठे सोलह। अब हम इसको काटते हैं। अब दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़िए कि दस से ज़्यादा ना हो। तो चलिए पढ़ते हैं, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो पंजे, दो चौको आठ, दो पंजे दस, पाँच बार में दस आ गया। अब इसके बाद में दो है तो दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़िए कि दो से ज़्यादा ना हो, तो दो एकम दो आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद में चार है तो दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़िए कि चार से ज़्यादा ना हो, तो दो एकम दो, दो दूनी चार, ये आ गया हमारा पाँच सौ बारह बटे आठ। अब देखिए ये आ गया पाँच सौ बारह बटे आठ, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं पाँच सौ बारह बटे आठ। अब फिर से भी कट रहा है दो से, तो फिर काट देते हैं। देखिए यहाँ पर काटेंगे दो, दो के पहाड़े में आठ कितने नंबर पे आता है, दो चौके आठ। अब यहाँ पर देखिए पाँच, दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़िए कि पाँच से ज़्यादा ना हो, तो चलिए पढ़ते हैं, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, तीन बार में छः हो जाएगा, तो हम दो बार ही पढ़ेंगे, दो दूनी चार, ठीक है। एक बचा तो यहाँ पर एक और एक कितने हो जाएंगे, ग्यारह। अब ग्यारह में हमें दो से भाग देना है, तो चलिए दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़ो कि ग्यारह से ज़्यादा ना हो, तो चलिए पढ़ते हैं, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चौक आठ, दो पंजे दस, पाँच बार में दस हो रहा है, फिर एक बच गया, फिर बारह हो गए, तो दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़िए कि बारह से ज़्यादा ना हो, तो दो ही छंगे बारह हो गया, ठीक है। अब कितना आ गया हमारा दो सौ छप्पन बटे चार। तो दोस्तों अभी भी ये और कट सकता है, तो चलिए और काट लेते हैं। तो चलिए काटते हैं, दो दूनी चार हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद में दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़िए कि दो से ज़्यादा ना हो, तो दो एकम दो हो जाएगा, ठीक। फिर यहाँ पर पाँच है, तो दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़िए कि पाँच से ज़्यादा ना हो, तो दो दूनी चार हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में एक बच गया और यहाँ पर हो गया सोलह, तो दो अट्ठे सोलह। अब आ गया हमारा एक सौ अट्ठाईस बटा दो। तो दोस्तों ये भी हमारा फिर से कट जाएगा, तो चलिए इसको मैं यहाँ पर, यहाँ पर लिख देता हूँ एक सौ अट्ठाईस बटा दो, ठीक है। अब दो से फिर कट रहा है, तो दो का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे, दो एकम दो, ठीक है। अब दो का पहाड़ा इतनी बार पढ़ो कि बारह से ज़्यादा ना हो, तो यहाँ पर देखिए दो ही छंगे बारह हो जाएगा और आठ बचेगा, तो दो चौके आठ। तो आंसर हमारा क्या आ गया है यहाँ पर चौंसठ। तो देखिए दोस्तों इतनी लंबी प्रोसेस के बाद में हमारा जो सवाल है वो कटकर हल हुआ है और आया कितना है हमारा चौंसठ, ठीक है। चलिए इसको समझ गए, अब हम करते हैं इस वाले को सोल्व। चलिए इसको हम हटा देते हैं, बाकी हमारा जो सवाल है उसको हम यहाँ पर लिखा रहने देते हैं। तो चलिए अब हम इसको काटेंगे। देखिए मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बता रहा हूँ, जिस संख्या के एंड में पाँच हो या जीरो हो तो वो संख्या पाँच से कट जाती है। तो यहाँ पर देखिए दोनों के एंड में पाँच है, मतलब ये संख्या पाँच से कटेगी। तो चलिए काटते हैं। देखिए पाँच का पहाड़ा इतनी बार पढ़ो कि पच्चीस से ज़्यादा ना हो, तो पाँच गुणा पाँच पचम पच्चीस होता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हमें पाँच का पहाड़ा इतनी बार पढ़ना है कि छः से ज़्यादा ना हो, तो पाँच एकम पाँच, पाँच कट गया, यहाँ पर एक बचा, ठीक है, तो एक हम इसको दे देंगे तो ये हो जाएगा बारह। तो पाँच का पहाड़ा इतनी बार पढ़ो कि बारह से ज़्यादा ना हो, तो कितना हो जाएगा पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, तो पंद्रह ज़्यादा हो गया, तो पाँच दूनी दस, ठीक है, यहाँ पर दस हो गया। इसके बाद में यहाँ पर हमने दस काटा है, दो बचे हैं, ये हो जाएगा पच्चीस। तो पाँच का पहाड़ा इतनी बार पढ़ो कि पच्चीस से ज़्यादा ना हो, तो पचम पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया हमारा एक सौ पच्चीस बटा पाँच, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए फिर से कट रहा है, यहाँ पर भी एंड में पाँच है, यहाँ पर भी पाँच है, तो चलिए काटते हैं पाँच एकम पाँच। अब वही आ गया हमारा, देखिए पाँच का पहाड़ा इतनी बार पढ़ो कि बारह से ज़्यादा ना हो, तो पाँच दूनी दस, दो बच जाएंगे, दो इसको दे देंगे, ये पच्चीस हो जाएगा, तो पचम पच्चीस। तो आंसर हमारा क्या आ गया है यहाँ पर पच्चीस बटा एक, तो एक का तो कोई मतलब है नहीं, तो ये आंसर हमारा डायरेक्टली आ जाएगा पच्चीस। तो देखिए दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीके से हम यहाँ पर ये सीख चुके हैं कि संख्याओं को कैसे काटा जाता है। तो दोस्तों मैं आपको एक छोटा सा होमवर्क देता हूँ जो आपको करके देखना है, ठीक है। आप देखिए करके कि किस तरीके से हमारा जो सवाल है उसको हम काटते हैं। देखिए आपका होमवर्क है, आप उसको करके कमेंट में हमें आंसर बताइएगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ यहाँ बारह सौ पच्चीस बटा पाँच। तो दोस्तों इसका आंसर आपको निकाल कर बताना है कमेंट में, जिसका आंसर सही आएगा उसके कमेंट को हम हार्ट देंगे, मतलब कि उसको लाइक करेंगे। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।